हम्म ओके हेलो क्लास इलेवेंथ में सेट एक चैप्टर है मैथमेटिक्स में फ़र्स्ट पेपर में पहला ही चैप्टर है सेट। सेट क्या बोलता है, कैसे काम करता है, इसके प्रॉब्लम्स जो आते हैं उनको कैसे सॉल्व करते हैं, वो देखते हैं, ठीक है? और लगाते हैं उसको बैठ के आराम से, ठीक है? क्या होता है सेट, क्या होता है समझ, वो एक अपनी लैंग्वेज में समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है? सेट का अगर मतलब समझे तो कलेक्शन होता है। क्या समझ में आया? कलेक्शन। कलेक्शन को क्या बोल सकते हैं हम लोग? संग्रह। संग्रह मतलब क्या हुआ? क्या हुआ बेटा? अरे संग्रह मतलब होता है किसी भी वस्तु का, किसी भी वस्तु का संग्रह, उसका इकट्ठा करना, उसको सजाना, उसको अपने पास रखना, ठीक है, संग्रह कहलाता है। जैसे बहुत सारे उदाहरण हो सकते हैं संग्रह का। कैसे? जैसे जैसे क्या हो सकता है, जैसे आप आप यह समझ लीजिए, आप मॉर्निंग में जब सुबह उठते हो तो ब्रशेस होते हैं जिससे आप ब्रश करते हो मॉर्निंग में। तो क्या है ब्रश? ब्रश का अगर देखा जाए तो एक तो ब्रश होता नहीं है ना, बहुत सारे ब्रश होते हैं और उनसे आप ट्राई करते हो। उसके बाद ब्रशेस हो गए, है ना, मतलब उस ब्रश का कलेक्शन हुआ ना आपके पास, ठीक है। फिर बहुत सारे, अब आप कहोगे सर साबुन का भी होता है, सोप का भी बन सकता है, हाँ बिल्कुल बन सकता है, ठीक है। कोई कुछ लगाता है, कोई कुछ लगाता है, कोई कुछ लगाता है, ऐसा कुछ, ठीक है। कहने का मतलब क्या हुआ, किसी भी चीज़ का, चीज़ का मतलब किसी भी वस्तु, आ, कुछ भी हो सकता है। बुक्स का कलेक्शन, ठीक है, आपके पास बुक्स हो सकती है, मैथ की बुक्स, ज्योमेट्री की बुक्स, बहुत सारी बुक्स, ठीक है। तो अब कलेक्शन तो बहुत सारा होता है, कौन सा कलेक्शन, अब आप क्या पढ़ोगे मैथ में क्या है वो देखते हैं। तो एक मैथ्स में क्या आता है, वेल डिफाइंड कलेक्शन, ठीक है, यानी कि वो अच्छे तरीके से डिफाइन होना चाहिए, मतलब उसका मीन मतलब निकले जो भी कलेक्शन है उसका। अब इसका क्या तात्पर्य हुआ सर, जैसे एक ए नाम का व्यक्ति है और बी नाम का व्यक्ति है, उससे कहा गया कि आप अपने फेवरेट क्रिकेट टीम की आप कलेक्शन करिए, और बी से कहा गया आप फिर फेवरेट अपने टीम की कलेक्शन करिए। तो उसने कहा चलो भाई करते हैं। ए वाले ने कहा कि विराट कोहली, है ना, धोनी, ऐसे कुछ बहुत सारे लिखे। लेकिन बी वाले को विराट कोहली नहीं पसंद था तो उसने कहा और रोहित शर्मा और धोनी, ठीक है। कहने का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे ए और बी के लिए एक सेट नहीं है, एक कलेक्शन नहीं है, अलग अलग हो गया, तो ये वेल डिफाइंड नहीं है, ठीक। वेल डिफाइंड का मतलब क्या हुआ, जो ऐसा कलेक्शन जो ए के लिए भी हो और बी के लिए हो, दोनों सेम हो, उसे कहते हैं वेल डिफाइंड, ठीक। ओके, बात समझ में आई होगी हल्के से कि ऐसा कलेक्शन, ऐसा समुच्चय जो सबके लिए वही हो। जैसे जैसे मैं कह दूं एक कलेक्शन ऐसा है कि भारत के प्रधान मंत्रियों का समुच्चय, तो आप स्टार्ट से कर लीजिए जवाहरलाल नेहरू से लेकर आप पीएम जो हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं उन उन तक, इंडिया का जो भी नागरिक होगा सबके लिए जो वो कलेक्शन बनेगा सबके लिए क्या सेम नहीं होगा, है ना। तो इसे बोलते हैं वेल डिफाइंड। इंडिया का नागरिक क्या होगा, आप वर्ल्ड में चले जाइए सबके लिए वही होगा, ठीक है। इसे बोलते हैं वेल डिफाइंड, यानी कि ऐसा समुच्चय जो सबके लिए एक जैसा हो, ठीक। अब हम लोग अगर गणित में बात करें, मैथ्स में, मैथ्स में क्या हो रहा है, मैं अगर आपसे बोल दूं मैथ्स में छोटी सी बात कह दूं कि विषम सम संख्याओं का समुच्चय, सम संख्याओं का समुच्चय है ना, ठीक है, सेट ऑफ इवन नंबर्स क्या होगा, तो आप लोग कहोगे दो चार छः आठ ऐसे ऐसे करके आप चलते चले जाओगे। क्या ये जो समुच्चय बना ये सबके लिए एक ही जैसा नहीं हुआ? सबके लिए एक जैसा हो, आप कहीं पे भी चले जाओ ये समुच्चय तो वही रहेगा ना, ठीक। तो आपने अभी तक जो भी मैंने बताया उसमें आपने ये सीख लिया कि समुच्चय क्या होता है। समुच्चय क्या होता है? समुच्चय में आप ऐसी चीज़ या ऐसे नंबर्स या ऐसे व्यक्ति का कलेक्शन करते हैं, को इकट्ठा करते हैं जो सबके लिए एक ही जैसी वैल्यू रखता हो, ठीक है। आप किसी भी एंगल से देख लो उसको, तो उसकी जो वैल्यू है, वो जो कलेक्शन है, वो एक ही तरीके से डिफाइन हो सकता है, एक ही तरीके से उसको बताया जा सकता है।
ये होता है, ठीक है। अब कुछ भी बोल दो, जैसे भारत की नदियों का समुच्चय, भारत की नदियों का समुच्चय कुछ भी हो जाए तो एक ही जैसा होगा। हम्म, बिल्कुल सही बात। अब इसको लिखते कैसे हैं, इसको इंडिकेट कैसे करते हैं, इसको प्रदर्शित कैसे करते हैं, वो सब अलग-अलग प्रकार से। कैसे, जैसे मुझे लिखना है मतलब भारत की नदियों का समुच्चय, तो मैं कहूँगा गंगा, यमुना, कॉमा लगेगा, ठीक, रावी, और ऐसे करके बहुत सारी नदियाँ हैं जो भी भारत में हैं उन सब का। और इस पूरे सेट को हम लोग मझले ब्रैकेट में यानी मिडिल ब्रैकेट में बंद करते हैं, ठीक है, बात समझ में आई। और ये हो गया मैं सेट का इंडिकेशन करने का तरीका, ठीक। समुच्चय को इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। या फिर अगर हम लोग गणितली गणितीय जो भाषा है उसके हिसाब से देखें, मान लीजिए मैं यही बात कर दूं, मैंने लिख दिया दो चार छः आठ ऐसे करके बंद कर दिया, ठीक है। तो ये जो दो चार छः आठ हैं ये सब समुच्चय के अवयव बोले जाते हैं। क्या बोले जाते हैं? अवयव। दो है अवयव, चार है अवयव, छः। किस समुच्चय का, मान लीजिए इसको पर्टिकुलर कोई नाम दे दें ए, तो यहाँ पे जो नाम दिया जाएगा वो हमेशा कैपिटल लेटर दिया जाएगा। कैसा? कैपिटल लेटर्स ऑलवेज, ये हमेशा कैपिटल लेटर्स में आपको नाम मिलेगा। दूसरी बात, आपने जैसे ही ये बोल दिया दो अवयव है, चार अवयव है, छह अवयव है, आठ अवयव है, इसमें क्या होगा, कोई भी अवयव दोबारा नहीं आएगा, ठीक है, कोई भी अवयव दोबारा नहीं आएगा। किसी भी अवयव को दोबारा आप नहीं लिख सकते। मतलब एक बार अगर दो लिख गया है तो उसी के अंदर, उस सेट के अंदर, उस समुच्चय के अंदर दो दोबारा, फिर मतलब यहाँ पे दो नहीं आ सकता है। एक ही बार सेट में जो भी अवयव लिखा जाएगा वो एक बार में ही एक बार लिखा जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आई? क्या समझे आपने? कलेक्शन सीख लिया, एक वेल डिफाइंड जो उसका इकट्ठा करोगे आप उसको, एक सबके लिए वो बात समान होनी चाहिए, ये नहीं किसी के लिए अलग हो जाए इसके लिए अलग हो जाए, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। और इंडिकेट कैसे करते हैं, इसको मझले ब्रैकेट के अंदर बंद करते हैं और प्रत्येक जो उसके अंदर अवयव होते हैं उनको अवयव बोलते हैं जो भी उसके अंदर लिखे हुए हैं। और इसको इंडिकेट करने के लिए हम लोग इंग्लिश के कैपिटल लेटर का यूज़ करते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई? ओके।